Amarpur हाट परिसर में शुक्रवार के दिन सोशल डिस्टेंस की धज्जियाँ उड़ती नजर आ रही थी। आम लोगों में ना ही कोरोना वायरस का भय था और ना ही पुलिस अधिकारियों का भय दिख रहा था। आम लोग सैकड़ों की संख्या में हाट परिसर पहुंचकर सब्जी मछली की खरीदारी करते हुए नजर आ रहे थे। सबसे आश्चर्य की बात है कि amarpur सीओ स्वयं हाट परिसर पर मौजूद रहकर सोशल डिस्टेंस की धज्जियाँ उड़ते देख रहे थे। बताते चले, कोरोना वायरस से बचाव को लेकर पूरे देश को लॉकडाउन किया गया है, कई जिलों को सील किया गया है। तय समय के अनुसार सब्जी दुकान, किराने की दुकान एवं मांस मछली की दुकान खोलने का निर्देश दिया गया है, लेकिन दुकानदार खुलेआम अधिकारियों के द्वारा दिए गए आदेशों का अवहेलना करते हुए अपनी मर्जी से दुकान खोल रहे हैं। इन दुकानदारों से हाट ठेकेदार मनमानी रूप से पैसा वसूल कर मालामाल हो रहे हैं। एक तरफ केंद्र सरकार एवं bihar सरकार आम लोगों की सुरक्षा के लिए प्रतिदिन करोड़ों रुपए खर्च करते हुए आम लोगों को जागरूक कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ आम लोग सरकार के निर्देशों का अवहेलना करते हुए अपनी मनमानी करने से बाज नहीं आ रहे हैं। मामले को लेकर सीओ सुनील कुमार शाह ने बताया कि हाट परिसर में तीन फीट की दूरी पर निशान बनाते हुए दुकानदारों को अपनी दुकान लगाने का दुकानदारों को निर्देश दिया था, लेकिन कुछ दुकानदार निर्देशों का पालन नहीं कर रहे हैं। हाट परिसर के ठेकेदार उमेश चंद्र शाह को कड़ी हिदायत दी गई है कि सभी दुकानों को तीन फीट की दूरी पर लगाएँ, अन्यथा पूर्ण रूपेण हाट बंद करा दिया जाएगा। कोरोना वायरस को लेकर देश भर में 21 दिनों के लगे लॉकडाउन में गरीब लोगों को काफी परेशानियाँ हो रही हैं। इसको देखते हुए katoriya विधायक स्वीटी सीमा हेम्ब्रम आदिवासी बाहुल्य इलाकों में सैकड़ों परिवारों के बीच मास्क और सैनिटाइजर का वितरण कर सोशल डिस्टेंस बनाए रखने की अपील की। साथ ही बाहर से आने वाले लोगों को अपनी जांच कराने की अपील विधायक ने की।
आज पूरा देश इस महामारी में और इस कष्ट में है और इस महामारी में सोशल डिस्टेंस, सामाजिक दूरी को बनाए रखने के लिए सबको कहा गया है। और इस जागरूकता अभियान में हम अपने आदिवासी भाई के यहाँ आए हुए हैं, बहन के यहाँ आए हुए हैं।
लॉकडाउन में चावल की कालाबाजारी की आशंका पर पहुँची पुलिस ने श्याम बाजार में सनोज चौधरी की राइस मिल पर गुरुवार को छापेमारी की। छापेमारी के मौके पर मौजूद मजिस्ट्रेट सह अंचलाधिकारी गोपीनाथ मंडल की मौजूदगी में करीब 500 पैकेट चावल को बरामद किया गया। समाचार लिखे जाने तक आपूर्ति पदाधिकारी उमाकांत शर्मा के द्वारा बताया गया कि सारे चावल का सैंपल और लॉट मिलाने के बाद ही बताया जा सकता है कि यह चावल कालाबाजारी, पैक्स अथवा जन वितरण प्रणाली का है। हालाँकि स्थानीय सूत्रों के द्वारा तरह तरह की बातें बताई जा रही है। बताया गया किसी मुखबिर के द्वारा बौंसी पुलिस को भारी मात्रा में श्याम बाजार सरुआ मुख्य पथ के गाँव से बाहर निकलने पर बाईं ओर स्थित सरोज कुमार के मिल में भारी मात्रा में कालाबाजारी का चावल रखे जाने की सूचना दी गई थी, जिसके बाद आनन फानन में इंस्पेक्टर गोपाल कुमार सिंह, बौंसी थानाध्यक्ष राजेश कुमार यादव, बाराहाट थानाध्यक्ष परीक्षित पासवान दलबल के साथ वहां पहुँच गए। पुलिस के पहुँचने के बाद वहां किसी व्यक्ति को नहीं देखा गया। साथ ही मिल व गोदाम में ताला बंद था। पंचायत समिति सदस्य की मदद से चावल मिल को खुलवाया गया।
वहाँ पर भी चावल के अलावे कुछ प्लास्टिक के पैकेट और चावल कुटाई के बाद भारी मात्रा में चावल मिल में पड़ा हुआ था, जिसके बाद पुलिस प्रशासन के द्वारा मिल के पहले बने आवासीय मकान और गोदाम की तलाशी लेने का प्रयास किया गया, लेकिन ताला बंद होने की वजह से पुलिस को अंचलाधिकारी का इंतजार करना पड़ा। दोपहर 12 बजे से बैठी पुलिस संध्या करीब 4 बजे अंचलाधिकारी के आने के बाद गैस कटर से ताले को कटवाकर गोदाम में प्रवेश किया और वहां जांच की गई। आपूर्ति पदाधिकारी कार्यपालक सहायक के साथ वहां मौजूद चावल की बोरियों की गिनती और जांच करनी शुरू कर दी। चावलों के पैकेट पे लक्ष्मी भोग, अनुपम राइस मिल, मां गायत्री राइस मिल, खिड्डी आदि लिखा हुआ पाया गया। देर शाम तक अंचलाधिकारी, इंस्पेक्टर, थानाध्यक्ष और आपूर्ति पदाधिकारी के साथ पुलिस बल मौजूद रहे और गोदाम को बंद कर जांच शुरू कर दी गई। जांच के बाद ही मामले का खुलासा हो पाएगा। देश में कोरोना वायरस से बचाने के लिए जहां एक तरफ देश के डॉक्टर भगवान का दूसरा रूप बनकर आम लोगों की सेवा में दिन रात लगे हुए हैं, वहीं amarpur अस्पताल में पदस्थापित डॉक्टर दीप्ति सिन्हा आम लोगों की सेवा करते हुए लॉकडाउन में फंसे सैकड़ों बंजारा परिवारों के बीच शुक्रवार के दिन अनाज वितरण कर अपनी अलग पहचान बनाई। डॉक्टर दीप्ति सिन्हा रेफरल अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी के नेतृत्व में क्षेत्र के डुमरामा मैदान एवं कुल्हड़िया गांव के समीप बगीचे में सैकड़ों बंजारा परिवारों के बीच चावल, आटा, दाल, आलू, नमक, सरसों तेल, साबुन एवं मास्क का वितरण किया। इस अवसर पर समाजसेवी भोलू पोद्दार, सत्यम कुमार महतो, अस्पताल के स्वास्थ्य प्रबंधक सुनील कुमार चौधरी, डाटा ऑपरेटर अभिषेक कुमार, मनीष कुमार, भोला कुमार, गौतम पोद्दार समेत अन्य स्वास्थ्य कर्मियों ने अनाज वितरण में बढ़ चढ़कर अपनी हिस्सेदारी दी। मौके पर दीप्ति सिन्हा ने बताया कि लॉकडाउन में कई परदेसी क्षेत्र में फंस गए हैं, जिनके समक्ष भूखे मरने की स्थिति उत्पन्न हो गई है। ऐसे में हर नागरिक का कर्तव्य बनता है कि दूसरे नागरिक की मदद करें। समाजसेवी भोलू पोद्दार ने बताया कि जिस तरह सभी डॉक्टर इस आपदा की घड़ी में 24 घंटे अपनी जान जोखिम में डालकर आम लोगों की सेवा में जुटे हुए हैं, इसके लिए सभी डॉक्टर बधाई के पात्र हैं। डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी ने सभी डॉक्टर स्वास्थ्य कर्मियों को इस कार्य के लिए बधाई देते हुए आम लोगों से अपील करते हुए कहा कि लॉकडाउन का सभी नागरिक सख्ती से पालन करें। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा पंचायतों को दिए गए निर्देश पर ग्राम पंचायतों में ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव का कार्य तेजी से चल रहा है। इसी कड़ी में पंजवारा पंचायत के मुखिया भोला पासवान ने पंचायत क्षेत्रों के विभिन्न गांवों के गलियों और नालियों के आसपास ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव करवाया और जरूरतमंद लोगों को मास्क और साबुन का वितरण किया। कोरोना वायरस से बचाव को लेकर लगाए गए लॉकडाउन का शत प्रतिशत पालन कराने को लेकर पूरे ग्रामीण क्षेत्रों के लोग एकजुट हो गए हैं। इसी कड़ी में कई क्षेत्रों के ग्रामीण गांव के मुख्य द्वार पर बैरियर लगाकर बाहरी लोगों का गांव में प्रवेश को प्रतिबंध कर दिया गया है। रघुनाथपुर गांव के ग्रामीणों ने युवक संघ के अध्यक्ष अमित कुमार शाह के नेतृत्व में गांव के मुख्य द्वार पर बांस बल्ला का बैरियर लगाकर बाहरी लोगों का प्रवेश बाधित कर दिया है। मौके पर ग्रामीण गुरुदेव शाह, ओम प्रकाश गुप्ता, दिवाकर शाह, राजीव शाह, प्रमोद कापरी आदि ग्रामीणों ने बताया कि लॉकडाउन के तहत लगे बैरियर में अखबार बांटने वाले हॉकर, दूध वाले को छोड़कर सभी बाहरी लोगों का प्रवेश पूर्ण रूपेण प्रतिबंधित कर दिया गया है।